नमस्कार, Sports Dil Se यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं विभोर श्रीवास्तव और इस वक्त एक बड़ी खबर आपके सामने लेकर आया हूं। दरअसल टीम इंडिया के सबसे युवा विकेट कीपरों में से एक, जिसने टीम इंडिया के लिए ना debut किया बल्कि अपने क्रिकेटिंग स्किल से, अपने विकेट कीपिंग स्किल से, अपने बैटिंग स्टाइल से, अपने मौजूदगी से Cricket की पिच पे जो छाप छोड़ी है वो आज भी फैंस के दिलों में ताजा है। और जिस खिलाड़ी के बारे में हम बात कर रहे हैं अब तक आप समझ ही गए होंगे। जी हाँ, बिल्कुल सही समझ रहे हैं आप। हम बात कर रहे हैं गुजरात की तरफ से टीम इंडिया के लिए कई सालों तक खेलने वाले parthiv patel की, जिन्होंने आज International Cricket के सभी फॉर्मेट को अलविदा कह दिया है। क्या कुछ उनके फिगर रहे हैं, क्या कुछ आंकड़े रहे हैं और क्या उनके इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं, ये सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर आप parthiv patel के बारे में सब वाकई कुछ जानना तो दो हज़ार का दौर जब टीम के टीम के टीम के पास विकेट कीपर की टीम तलाश कर रही थी, टीम ने बहुत से विकेट कीपरों को मौका दिया। टीम ने दिनेश कार्तिक को मौका दिया, टीम ने विजय दहिया को मौका दिया, आकाश चोपड़ा को मौका दिया। कई ऐसे लोग थे जिनको विकेट कीपिंग में आजमाया, लेकिन इस बीच में एक 17 साल का युवा जो रणजी भी नहीं खेला था, जिसने रणजी में अपना एक मैच भी नहीं खेला था, उसको टीम इंडिया में टीम इंडिया के उस समय के तत्कालीन कप्तान sourav ganguly ने अपनी टीम में मौका दिया और उस यंग उस युवा बच्चे ने वो कमाल करके दिखाया, वो छाप छाप छोड़ी अपनी टीम इंडिया में, जिसकी बड़े से बड़े क्रिकेटर ने उम्मीद भी नहीं थी, वो ऐसी छाप छोड़ी, एक यादगार छाप छोड़ी। क्या कुछ था अब हम आपको उसके बारे में बताते हैं। दरअसल parthiv patel का जो क्रिकेटिंग करियर है वो 18 साल का रहा है। 18 साल उन्होंने टीम वो Cricket खेलते रहे हैं। आपको बता दें, Test debut उन्होंने 8 अगस्त 2002 को इंग्लैंड के खिलाफ ट्रेंट बीच में किया था। पहला टेस्ट मैच उन्होंने खेला था और आ, हम, हमें याद है करीब आ, इसी दौरान जब ऑस्ट्रेलियाई टीम भारत आई थी तो एक टेस्ट हार, एक टेस्ट जिसमें ऑस्ट्रेलियाई टीम हावी थी और मैच का आखिरी दिन पांचवा दिन था और भारतीय टीम मैच बचाने के लिए संघर्ष कर रही थी। ग्लेन मैकग्राथ जो है वो काफी घातक गेंदबाजी कर रहे थे। कई टीम इंडिया का टॉप ऑर्डर वो पवेलियन जा चुका था। ऐसे में टीम के पास मैच बचाने का संकट था, लेकिन parthiv patel जब मैदान पर उतरे, किसी को नहीं लग रहा था कि 17 साल का ये छोटा नन्हा क्रिकेटर जो अभी रणजी भी नहीं खेला है और टीम में उसको मौका मिला है, वो ग्लेन मैकग्राथ, जैसन गिलेस्पी और शेन वॉर्न जैसे गेंदबाजों का सामना करेगा, न सिर्फ सामना करेगा बल्कि इतने साहस और अदम्य बैटिंग स्किल्स का उन्होंने जो नमूना पेश किया था कि उस मैच को वो बचाने में कामयाब हुए और आखिरकार वो टेस्ट भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का खेला गया था वो ड्रॉ हुआ था। और उस टेस्ट मैच से कहीं ना कहीं जो उनका डेडिकेशन था, जो उनका पेशेंस लेवल था, वो निखर के सामने आया था। आपको बता दें, वनडे की अगर हम उनकी बात कर लें तो वनडे में उन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ जनवरी चार जनवरी को 2003 साल का था और वहां उस साल उन्होंने debut किया था। आखिरी उन्होंने वनडे मैच अपना श्रीलंका के खिलाफ उन्हीं की सरजमी पर गाबा में 2012 में खेला है, फरवरी का महीना था वो। और International Cricket में टी ट्वेंटी अगर बात कर लें तो सिर्फ दो मैच उन्होंने खेले हैं टी ट्वेंटी के। debut उन्होंने जो है वेस्ट इंडीज के खिलाफ ओवल में किया चार जून 2011 को और आखिरी टी ट्वेंटी मैच उन्होंने इंग्लैंड के ही खिलाफ ओल्ड ट्रैफर्ड में खेला था 31 अगस्त 2011 को। आईपीएल उनका काफी शानदार रहा। उन्होंने इलेवन पंजाब की तरफ से खेला, आरसीबी की तरफ से कई साल खेले, सनराइजर्स की तरफ से खेले, तीन से चार टीमों के बीच के साथ वो आईपीएल खेल चुके हैं। और 2008 से जो उनका सफर शुरू हुआ था वो 2019 तक उनका सफर रहा है। एक सौ उनतालीस आईपीएल मैचेस खेले हैं। अब हम आपको इसके दौरान बता दें, जो 18 साल का उनका इंटरनेशनल करियर रहा था, इस दौरान उन्होंने 25 टेस्ट, 38 ओडीआई और दो टी ट्वेंटी मैच खेले हैं। तीन महीने बाद विराट जो parthiv patel वो 36 साल के हो जाएंगे, इस समय 35 साल की उम्र में है। उन्होंने Twitter, social media site Twitter और इंस्टाग्राम में अपनी एक चिट्ठी पोस्ट की है, जिसमें उन्होंने ये लिखा है कि मैं आज Cricket के सभी फॉर्मेट से अलविदा ले रहा हूं। उन्होंने जो 18 साल सेवा की है वो बहुत सौभाग्यशाली समझते हैं खुद को, और इसके लिए उन्होंने अपने तत्कालीन सभी कप्तानों को, यानी कि sourav ganguly से लेकर महेंद्र सिंह धोनी तक को धन्यवाद दिया है, बीसीसीआई को धन्यवाद दिया है, गुजरात Cricket एसोसिएशन को उन्होंने धन्यवाद दिया है कि इन सभी ने विराट कोहली के, माफ कीजिएगा, parthiv patel के टैलेंट पे बखूबी भरोसा किया। सत गांगुली की कप्तानी में जैसा मैंने अभी आपको बताया, उन्होंने debut किया था। जिस दिन उन्होंने debut किया था उस दिन उनकी उम्र 17 साल एक सौ बावन दिन थी। इसके अलावा हम आपको बता दें कि उनका जो टेस्ट करियर अगर हम बात करें तो इकतीस दशमलव एक तीन के एवरेज उनका रहा है। नौ सौ चौंतीस रन उन्होंने इस दौरान Test cricket में बनाए, जिसमें छह अर्धशतक भी शामिल थी और एक अर्धशतक इन छह में वो भी था जिसके बारे में हमें हमने अभी आपको अपने इस वीडियो में ही पहले बताया, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उन्होंने जो मारा था और जिसमें उन्होंने मैच बचाने में कामयाबी हासिल की थी। खुद जैसन गिलेस्पी और ग्लेन मैकग्राथ जैसे बॉलर ने भी इस नन्हे उस समय के नन्हे क्रिकेटर parthiv patel की जमकर तारीफ की थी। विकेट के पीछे की अगर बात करें तो Test cricket में उन्होंने बासठ कैच लपके, वहीं दस स्टंप भी किए थे। और इतना ही नहीं, वो विश्व के सबसे युवा क्रिकेटर हैं जिसने टीम के लिए सबसे कम उम्र में debut किया हो। इस मामले में उन्होंने पाकिस्तान के क्रिकेटर विकेट कीपर को भी पीछे छोड़ दिया। उन्होंने 17 साल एक सौ बावन दिन की उम्र में विराट parthiv patel ने वो debut किया। Parthiv parthiv patel का वनडे करियर की हम बात कर लें तो करीब उन्होंने तेईस दशमलव सात चार की औसत से अड़तीस मैचेस उन्होंने खेले हैं और करीब तेईस दशमलव सात चार के औसत से उन, उनका औसत रहा है वनडे फॉर्मेट में और सात सौ छत्तीस रन बनाए हैं। इस दौरान अगर विकेट कीपिंग की बात कर लें तो तीस कैच उन्होंने लपके हैं जबकि नौ स्टंप किए हैं। बात कर लेते हैं आईपीएल की भी, तो आईपीएल उनका शानदार रहा है। दो हज़ार आठ से जो उनका आईपीएल का सफर शुरू हुआ, पिछले सीजन दो हज़ार उन्नीस तक वो खेले हैं। दो हज़ार बीस में भी वो टीम में शामिल थे, लेकिन उन्होंने एक भी मैच उनको खेलने का मौका नहीं मिल पाया। एक सौ उनतालीस मैचेस उन्होंने आईपीएल के खेले हैं। बाईस दशमलव छह जीरो की औसत से दो हज़ार आठ सौ अड़तालीस रन उन्होंने बनाए हैं, जिसमें तेरह अर्धशतक शामिल हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें विकेट के पीछे आईपीएल में उनके परफॉर्मेंस की, तो उन्होंने पचासी शिकार अपने किए हैं। पंद्रह शिकार से वो रह गए अपना सेंचुरी पूरा करने से। वहीं बात कर लें उनके फर्स्ट क्लास Cricket की, आप यकीन नहीं मानेंगे जब आ, वो जब उनका सिलेक्शन हुआ था टीम इंडिया के लिए तब वो आ, टीम रणजी नहीं खेलते थे। उन्होंने जब उनको टीम से आ, जब बाहर हुए थे वो, तब उन्होंने जाके अपना आ, करीब दो साल बाद वो टीम से बाहर हुआ था, तब जाके उन्होंने अपना पहला इंटरनेशनल पहला रणजी मैच खेला था। तो यहाँ से आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट जो है ये मैंने आपको बताया है। एक सौ चौरानवे उन्होंने फर्स्ट क्लास खे, मैचेस खेले हैं, जिसमें सत्ताईस शतक उन्होंने अपने बल्ले से लगाए हैं। इस दौरान ग्यारह हजार दो सौ चालीस रन बनाए हैं। रणजी फॉर्मेट के जो हम बात कर रहे हैं, रणजी फॉर्मेट में इस युवा बल्लेबाज ने, छोटे से नन्हे से बल्लेबाज ने न सिर्फ अपने parthiv patel न सिर्फ अपने बल्लेबाजी और विकेट कीपिंग का कमाल जज्बा और स्किल दिखाया अपने फैंस को, बल्कि अपनी कप्तानी का भी नमूना पेश किया, बेहतरीन कप्तानी का नमूना पेश किया। Parthiv Patel ने गुजरात की रणजी फॉर्मेट में, रणजी ट्रॉफी में अपने गुजरात टीम की कप्तानी करते हुए साल दो हज़ार सोलह सत्रह में रणजी ट्रॉफी का चैंपियन भी जो है वो गुजरात को बनाया था। और ये वही दौर था जब जसप्रीत बुमराह, जो आज टीम इंडिया के सबसे प्रभावी गेंदबाजों में से एक है, प्रमुख गेंदबाजों में से एक है, जसप्रीत बुमराह ने अपना पहला रणजी फॉर्मेट भी Parthiv Patel की कप्तानी में खेला था। तो ये शानदार फैक्ट्स और रिकॉर्ड हैं जिसके लिए हमेशा Parthiv Patel जाने जाएंगे, क्योंकि Parthiv Patel अपने चुलबुले अंदाज के लिए तो मशहूर थे ही, लेकिन कई क्रिकेटिंग स्किल्स और कई यादगार पारियां उनकी जो रही हैं वो उसके लिए कभी भी टीम इंडिया या उनके फैंस, पूर्व जितने पूर्व खिलाड़ी हैं वो जिनके साथ उन्होंने खेला है, वो कभी भी उनको नहीं भूल पाएंगे, उनके परफॉर्मेंस नहीं भूल पाएंगे। और हमेशा ही जहन में वो एक पारी का एग्जाम्पल जो मैंने आपको बताया वो, और आईपीएल में उनके जो इतने शानदार परफॉर्मेंस रही है वो हमेशा फैंस हमेशा उनकी याद रखेंगे और उनको हमेशा मिस करेंगे Cricket के मैदान पे। तो फिलहाल इस खास खबर में इतना ही। ये इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आप Parthiv Patel के बारे में कुछ भी लिखना चाहते हैं या आप कुछ मैसेज बताना चाहते हैं मुझे, या कोई और स्टोरी भी बताना चाहते हैं, खेल की खबर के बारे में कोई भी जानकारी देना चाहते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हम आपके सुझावों को जरूर ध्यान में रखेंगे, उसको संज्ञान में लेंगे। और हमारे चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किया करना भूलें तो प्लीज सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, अगली बड़ी खबर के साथ मैं फिर हाजिर हूँ। नमस्कार।